इतिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा अगर सियासत किसी मरकजी नुक्ते के इर्दगिर्द गुंती रहती है तो वो है राममंदिर पता नहीं इसके पीछे कितनी जाने चली गई कितने परिवार उचब गए क्या क्या नहीं हुआ हजारों फसाद राममंदिर बावरी मच्जिद को लेकर हुए आखिर सुप्रीम कोट ने फैसला राममंदिर के हक में दे दिया कई साविक जिस्टीस जिनों ने इस फैसले पर अहतराज्य था वही जिस्टीस जिनों ने इसका फैसला सुनाया था हुकूमत की जानिव से इनहीं इनाम भी आसिल हुआ देश के करोडों हिंदों की आस्ताओं से जुड़ा यह फैसला का आगा है पर अब जब भारत अपने तमाम पड़ोसियों से दुश्मनी कर बेटा है ऐसे वक्त में दुनिया का पहला हिंदु राष्ट्र बना नेपाल राम मंदिर पर यह कह रहा है के भारत में जो राम मंदिर है वो नकली है और असली राम मंदिर नेपाल में है नेपाल के वजिर आजम केपी शर्मावली ने कहा के भारत ने नेपाल पर तहजी भी हमला किया है असल भगवान राम नेपाली है और भारत ने अपने ही देश की आवाम को जूट परोसा है भारत में जो राम मंदिर है वो सराचर जूटा है उन्होंने यह भी कहा के सीता की शादी जिस राम से हुई वो नेपाली थे और इनका भारत के आयोद्या से कुछ भी लेना देना नहीं है असली आयोद्या जनक्पूर के शुमाल में वाक् अभर में काफी हंगामा बर्पा हुआ है अब जब भारत में प्रधान मंत्री मोदी राम मंदिर की तामीर करने के लिए पांच तारीक अयोद्या पहुंचनी की बात कहीं जा रही है अब तक 30 लाख लोग इस बाड से मुतासिर हुए सवाल यह खड़ा होता है कि आकर भारत की विदेश नितिक किस हद तक नाकाम हो चुकिया है अब तो यहां भी अमरीकी सदर ट्रंप चीन की विरोध में भारत के साथ नहीं खड़े हो सकते हैं आखिर करोड़ों रुपय का विदेश दोरा कर प्रधान मंत्री मोदी ने देश को आखिर दिया क्या और जब भी बोल साथ चल रहा था पता नहीं अभी समूदी दोर में क्या-क्या देखना है अब जनताइक ही तरह करेगी कि दुनिया का सबसे बड़ा लोक तंत्र फिर से कैसे सुजराम सुपलाम होगा इत्हाद देखने के लिए शुक्रिया अलाफिस